हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल govindlectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज से हम कक्षा 9 विज्ञान विषय के अध्याय 4 परमाणु की संरचना की शुरुआत कर रहे हैं। बच्चों, अध्याय 1 से लेकर 3 तक सभी की बहुत अच्छे से मैंने व्याख्या करा रखी है। साथ ही साथ पाठ के भीतर दिए गए प्रश्न और अभ्यास प्रश्नों को भी मैंने बहुत अच्छे से सॉल्व करवा दिया है। बच्चों, उन सभी के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। बच्चों, आज हम बात कर रहे हैं अध्याय 4 परमाणु की संरचना। आज हमारा भाग 1 है, क्योंकि चैप्टर काफी बड़ा है तो इस चैप्टर को हम दो भाग के अंदर कवर करेंगे। तो बच्चों चलिए क्लास शुरू करते हैं। बच्चों, सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ सामान्य परिचय की। बच्चों, अध्याय 3 में हमने पढ़ा था कि जो पदार्थ है, पदार्थ किससे मिलकर बना होता है? परमाणुओं और अणुओं से मिलकर क्या बनता है? पदार्थ बनता है। हमने तीसरे पार्ट में क्या देखा था बच्चों कि जो पदार्थ है, जिसे हम क्या कहते थे, द्रव्य भी कहते थे, वो किससे मिलकर बना होता है? परमाणुओं और अणुओं से मिलकर बना होता है। और हमने पदार्थ की परिभाषा क्या पढ़ी थी बच्चों? ऐसी कोई भी वस्तु, ऐसी कोई भी वस्तु जिसका क्या होता है, जिसका कुछ न कुछ द्रव्यमान होता है, जिसका कुछ न कुछ द्रव्यमान होता है और साथ ही साथ वो क्या करती है, साथ ही साथ वो जगह घेरती है, ऐसी कोई भी वस्तु को बच्चों हम क्या कहते हैं, हम पदार्थ कहते हैं। ठीक है, ऐसी कोई भी वस्तु जिसका कुछ न कुछ द्रव्यमान होता है और वो जगह घेरती है बच्चों, उसे हम क्या कहते हैं, पदार्थ कहते हैं। और पदार्थ बच्चों परमाणुओं और अणुओं से मिलकर बना होता है। ठीक है बच्चों, विभिन्न प्रकार के पदार्थों का जो अस्तित्व है वो उन परमाणुओं के कारण होता है जिससे वे बने हैं। यानी अलग-अलग हम पदार्थ या वस्तुओं की बात करें तो उनका जो अस्तित्व है वो उन परमाणुओं की वजह से ही होता है जिनसे मिलकर वो बने होते हैं। ठीक है, जैसे मैंने कहा बच्चों ईंट, ईंट किससे मिलकर बनी है? ईंट बच्चों बनी है आपके बजरी, है ना, बजरी और आपकी मिट्टी, उससे क्या बनी है, आपकी ईंट बनी है। ठीक है, ईंट में ज्यादातर मिट्टी होती है और छोटी मोटी क्या होते हैं, कंकड़ के कण होते हैं, हम बजरी या रेत कह सकते हैं। तो अब ये जो ईंट है ये क्या है, एक पदार्थ है। क्या है, ईंट एक पदार्थ है। तो अब इस पदार्थ का जो अस्तित्व है ये उन्हीं वस्तुओं की वजह से है जिनसे ये मिलकर बनी है, यानी इसी रेत या मिट्टी की वजह से है जिनसे मिलकर ये बनी हुई है। तो किसी भी पदार्थ का जो अस्तित्व है वो उन्हीं परमाणुओं की वजह से होता है जिनसे मिलकर उस पदार्थ का क्या होता है, निर्माण होता है। अब देखो हमारे सामने प्रश्न क्या उठता है कि किसी एक तत्व का परमाणु दूसरे तत्व के परमाणुओं से भिन्न क्यों होता है। क्या बोल रहा है कि एक किसी एक तत्व का जो परमाणु है वो दूसरे तत्व के परमाणुओं से अलग क्यों होता है? और दूसरा प्रश्न है कि क्या परमाणु वास्तव में क्या होते हैं, अविभाज्य होते हैं, जैसा कि डाल्टन ने बताया था, या फिर परमाणुओं के भीतर छोटे अन्य घटक भी विद्यमान होते हैं। यानी हम जब हमने तीसरा पार्ट पढ़ा तो वहां से हमने सा, हमारे सामने कितने प्रश्न ऊपर हुए, दो। ठीक है, जब हमने तीसरा अध्याय पढ़ा तो वहां से हमारे सामने दो प्रश्न उत्पन्न हुए। पहला कि एक तत्व का परमाणु दूसरे तत्व के परमाणुओं से अलग क्यों होता है, और दूसरा क्या वास्तव में परमाणु अविभाज्य होता है जैसा कि डाल्टन ने बताया था, या फिर परमाणुओं के भीतर छोटे अन्य घटक भी मौजूद होते हैं अथवा नहीं होते हैं। ये दो प्रश्न हमारे सामने उत्पन्न हो गए, कहां से, अध्याय तीन से। अब बच्चों हम आगे बात करते हैं पदार्थों में आवेशित कण की, कि कोई भी जो पदार्थ है उसके अंदर क्या वास्तव में आवेशित कण मौजूद होते हैं या नहीं होते, यानी हम कैसे चेक कर सकते हैं कि पदार्थ विभाज्य है अथवा अविभाज्य। तो बच्चों पदार्थों में आवेशित कणों की प्रकृति को जानने के लिए आइए हम क्या करते हैं, क्रियाकलाप करते हैं। पहला जो क्रियाकलाप दिया हुआ है कि सूखे बालों पर आपको क्या करनी है, कंघी को घुमाना है। अपने सिर के सूखे बालों के ऊपर कंघी को घुमाना है। क्या कंघी कागज के छोटे छोटे टुकड़ों को आकर्षित करती है, और जब कंघी को घुमाने के बाद उस कंघी के पास जब आप कागज के छोटे छोटे टुकड़ों को लेकर जाते हो तो क्या बच्चों कि वो कंघी कागज के छोटे छोटे टुकड़ों को अपनी तरफ आकर्षित करती है या नहीं करती है। ये पहला क्रियाकलाप है। दूसरा बच्चों, कांच की एक छड़ को, कांच की एक आपको छड़ लेनी है और उसको सिल्क के कपड़े पर क्या करना है, रगड़ना है, और इस छड़ को फिर हवा से भरे गुब्बारे के पास लेकर जाना है। जो छड़ आपने सिल्क के कपड़े के ऊपर रगड़ी है उस छड़ को फिर किसके पास लेके जाना है, हवा से भरे गुब्बारे के पास लेकर जाना है। क्या होता है ध्यान से देखिए, और जब ये दोनों आप क्रियाकलाप करते हैं तो आपको ध्यान से देखना है कि क्या होता है। तो देखो बच्चों क्या होता है। तो पहली स्थिति में दो वस्तुओं को आपस में रगड़ने से उनमें क्या उत्पन्न होता है, विद्युत उत्पन्न, विद्युत आवेश आ जाता है। दो वस्तुओं को आपस में रगड़ने से उनमें क्या होता है बच्चों, विद्युत आवेश उत्पन्न हो जाता है। अब प्रश्न हमारे सामने ये आता है कि यह आवेश कहां से आता है, यानी जब हमने कंघी को अपने सूखे बालों पर क्या किया, रगड़ा, और उसके बाद उसको हम किसके पास लेके गए, कागज के टुकड़ों के पास लेके गए। ठीक है, तो कागज के जो टुकड़े हैं बच्चों, कागज के टुकड़े कंघी से क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, या कंघी कंघी की तरफ क्या होते हैं, आकर्षित होते हैं। और दूसरी स्थिति में जब हमने कांच की छड़ को सिल्क के कपड़े पर रगड़ा और उसको जब हम गुब्बारे के पास लेकर जाते हैं तो बच्चों क्या होता है, गुब्बारा उस छड़ की तरफ क्या होता है, आकर्षित होता है। तो ऐसा क्यों होता है बच्चों? तो इसका निष्कर्ष ये है कि जब दो वस्तुओं को आपस में रगड़ा जाता है तो उनमें क्या उत्पन्न होता है, विद्युत आवेश उत्पन्न होता है। अब बच्चों प्रश्न ये है कि यह आवेश कहां से आता है।
तो बच्चों यह आवेश कहां से आता है? तो इसका उत्तर तब मिला जब ये पता चला कि परमाणु क्या है, परमाणु विभाज्य है और किससे मिलकर बना होता है, आवेशित कणों से मिलकर बना होता है। यानी बच्चों जब हमने ये दो क्रियाकलाप करे, एक तो हमने सूखी कंघी को अपने बालों के अंदर रगड़ा और उसके बाद हम कागज के टुकड़ों के पास लेके गए, तो जो कागज के टुकड़े हैं वो उस कंघी से क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं। दूसरा उदाहरण बच्चों हमने देखा कि जब हम कांच की छड़ को एक सिल्क के कपड़े से रगड़ते हैं और फिर उस सिल्क उस कांच की छड़ के पास हम क्या लेके जाते हैं, हवा से भरा गुब्बारा, तो वो गुब्बारा क्या होता है, उसकी तरफ आकर्षित होता है। तो बच्चों ये दोनों घटना क्यों होती है? ऐसा इसलिए होता है कि जब हम दो वस्तुओं को आपस में रगड़ते हैं तो उन दोनों वस्तुओं में क्या होता है, आवेश उत्पन्न हो जाता है। क्या होता है बच्चों, दोनों वस्तुओं के अंदर आवेश उत्पन्न हो जाता है और उस आवेश की वजह से दोनों वस्तुएं क्या करती है, एक दूसरे को अपनी तरफ आकर्षित करती है। जैसे बच्चों यहाँ पर कंघी में देखो आपको क्या दिख रहा है, माइनस। यहाँ पर कौन सा आवेश है, ऋणात्मक आवेश। कौन सा आवेश है, ऋणात्मक आवेश। और यहाँ पर इस जो कागज के टुकड़े हैं, यहाँ पर देखो इस कोने पर आपको कौन सा आवेश दिख रहा है, प्लस वाला धनात्मक आवेश। ठीक है, तो बच्चों जब एक धनात्मक और एक ऋणात्मक आवेश हो, यानी जो विपरीत आवेश है वो एक दूसरे को क्या करते हैं, एक दूसरे को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। दो अलग अलग आवेश एक दूसरे को अपनी तरफ आकर्षित करते हैं और यदि दो समान आवेश है तो दो समान आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं, दूर धकेलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखो बच्चों क्या हो रहा है कि आपकी जो कंघी है उसमें ऋणात्मक आवेश उत्पन्न हो रहा है और कागज की जो छड़ है उसके किनारों पर धनात्मक आवेश, तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे को अपनी तरफ आकर्षित करेंगे। ठीक है, इसी तरह बच्चों देखो ये कांच की छड़ है और ये क्या है, सिल्क का कपड़ा। जब इन दोनों को रगड़ा जाता है तो बच्चों इनमें क्या उत्पन्न होता है, इनमें आवेश उत्पन्न होता है। और जब इनके पास हम हवा से भरा गुब्बारा लाते हैं तो वो गुब्बारा क्या होता है, इनकी तरफ आकर्षित होता है। तो बच्चों यहां से ये पता चला कि परमाणु कैसा है, बच्चों परमाणु विभाज्य है, परमाणु के टुकड़े संभव है और जो परमाणु है, परमाणु के अंदर क्या है, आवेशित कण मौजूद है। यानी इस प्रयोगों की मदद से यह सिद्ध हो गया कि परमाणु कैसा है, परमाणु विभाज्य है। जो बात डाल्टन महोदय ने बताई थी कि परमाणु अविभाज्य है, वो बात यहां पर क्या होगी बच्चों, गलत साबित होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। जॉन डाल्टन ने परमाणु को क्या माना था बच्चों, अविभाज्य इकाई माना था कि परमाणु का विभाजन नहीं हो सकता। पर उनका ये उनका ये जो तथ्य है, ये कथन है, ये 19वीं शताब्दी के अंत में क्या कर दिया गया, नकार दिया गया, इस बात को गलत ठहरा दिया गया। कब, 19वीं शताब्दी के अंत तक। क्योंकि असल में वैज्ञानिकों ने उस दौरान परमाणु में आवेशित कण जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और अनावेशित कण न्यूट्रॉन की क्या कर ली थी, खोज कर ली थी। यानी 19वीं शताब्दी समाप्त होते होते वैज्ञानिकों ने परमाणुओं के अंदर दो आवेशित कण इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन और एक अनावेशित कण न्यूट्रॉन की खोज कर ली थी, जिससे यह साबित हो गया था कि परमाणु अविभाज्य नहीं है, बल्कि परमाणु क्या है, परमाणु विभाज्य है और उसके अंदर आवेशित कण मौजूद होते हैं।
और इन इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को क्या कहा जाता है? उपपरमाण्विक कण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उपपरमाण्विक कण कहा जाता है। तो बच्चों ये डाल्टन का जो एटॉमिक मॉडल था, उस डाल्टन के एटॉमिक मॉडल ने के अंदर डाल्टन ने तो परमाणु को अविभाज्य बताया था, लेकिन बाद में उसके अंदर किसकी खोज हुई बच्चों? उसके अंदर इलेक्ट्रॉन की खोज हुई, प्रोटॉन की खोज हुई और न्यूट्रॉन की खोज हुई, जिसकी वजह से डाल्टन का जो ये परमाणु सिद्धांत था वो यहाँ पर क्या हो गया? गलत साबित हो गया, क्योंकि परमाणु के अंदर तीन नए कणों की खोज संभव होगी, जिसमें इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन ये कैसे कण थे? आवेशित कण थे, जहां पर इलेक्ट्रॉन पर कौन सा आवेश होता है? ऋणात्मक आवेश, प्रोटॉन पर धनात्मक आवेश, और आपका जो न्यूट्रॉन है वो कैसा होता है? न्यूट्रल यानी कि उदासीन होता है। ठीक है, आपके प्रोटॉन और जो न्यूट्रॉन है वो कहाँ मौजूद होते हैं? वो परमाणु के नाभिक में मौजूद होते हैं। और जो बच्चों इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ होता है? इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षाओं में क्या करते हैं? चक्कर लगाते हैं। ये बात कब तक पता चल गई? 19वीं शताब्दी के अंत तक, और जिससे डाल्टन का जो परमाणु सिद्धांत था वो यहाँ पर क्या हो गया? गलत साबित हो गया। आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे बात कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन की खोज। तो बच्चों इलेक्ट्रॉन की जो खोज है वो कैथोड किरणों के माध्यम से किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने की थी। इलेक्ट्रॉन की खोज कैथोड किरणों के माध्यम से बच्चों किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने की थी। थॉम्सन ने कैथोड किरणों की मदद से परमाणु में इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति के बारे में बताया था। कैथोड किरणें कैसे थी? कैथोड किरणें भी बच्चों ऋणावेशित किरणें थी। कैसी किरणें थी? ऋणावेशित, जिन पर ऋणात्मक आवेश उपस्थित था। तो थॉम्सन ने इन कैथोड किरणों की मदद से परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति का पता लगाया। अब बात करें इलेक्ट्रॉन पर आवेश की, तो इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश का मान है बच्चों वो होता है माइनस वन पॉइंट सिक्स गुणा टेन की पावर माइनस उन्नीस कुलाम। कितना होता है? माइनस एक दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। बच्चों कुलाम क्या है? बच्चों कुलाम आवेश की इकाई है। ठीक है, कुलाम क्या है बच्चों? आवेश की इकाई, यानी आवेश को मापने का जो तरीका है बच्चों वो क्या है? कुलाम है। बात करें इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान की, तो बच्चों इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है नौ दशमलव एक गुणा दस की घात माइनस इकतीस किलोग्राम। कितना द्रव्यमान है? नौ दशमलव एक गुणा दस की घात माइनस इकतीस किलोग्राम। अब इलेक्ट्रॉन को बच्चों ई माइनस के द्वारा दर्शाया जाता है। किसके जरिए दर्शाया जाता है? ई का मतलब इलेक्ट्रॉन और माइनस का मतलब है कि इस पर कौन सा आवेश होता है? ऋणात्मक आवेश मौजूद होता है। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान लगभग क्या है? नगण्य, यानी बिल्कुल न के बराबर है। और इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश है वो कितना माना जाता है बच्चों? माइनस वन माना जाता है। तो ये इलेक्ट्रॉन के बारे में सामान्य जानकारी है कि इलेक्ट्रॉन की खोज कैथोड किरणों की मदद से जे जे थॉम्सन के द्वारा, या कहीं पर लिखा होगा जे जे थॉम्सन के द्वारा की गई थी। ठीक है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान कितना होता है? माइनस एक दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना है? नौ दशमलव एक गुणा दस की घात माइनस इकतीस किलोग्राम।
इलेक्ट्रॉन को दर्शाते कैसे हैं? ई माइनस से। द्रव्यमान कितना है? लगभग नगण्य न के बराबर, और आवेश कितना है? माइनस एक। ठीक है बच्चों, यहाँ पर ये परमाणु की संरचना का चित्र दिया हुआ है, जिसमें नाभिक के अंदर कौन मौजूद है बच्चों? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन कहाँ? इलेक्ट्रॉन बाहरी कक्षाओं में क्या करते हैं? चक्कर लगाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे बात कर रहे हैं प्रोटॉन की खोज। किसकी खोज बच्चों? प्रोटॉन की खोज। तो ई गोल्डस्टीन ने, किसने? ई गोल्डस्टीन ने उनके द्वारा प्रसिद्ध एनोड किरणों या कैनाल किरणों के प्रयोग द्वारा परमाणु में धनावेशित कण यानी प्रोटॉन की क्या की थी? खोज की थी। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? ई गोल्डस्टीन ने। किनके माध्यम से? एनोड किरणों के माध्यम से या फिर कैनाल किरणों के माध्यम से। आगे बात करते हैं बच्चों प्रोटॉन के बारे में कुछ अन्य जानकारी। सबसे पहले बात करते हैं बच्चों प्रोटॉन पर आवेश। तो बच्चों प्रोटॉन पर आवेश कितना होता है? प्लस एक दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम। बच्चों फर्क कितना है कि इलेक्ट्रॉन पर कितना होता है? माइनस एक दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम। वही प्रोटॉन पर कितना होता है? प्लस एक दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कूलाम। फिर बात करें प्रोटॉन का द्रव्यमान, तो बच्चों प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना है? एक दशमलव छह सात तीन गुणा दस की घात माइनस चौबीस ग्राम। ठीक है, कितना है बच्चों प्रोटॉन का द्रव्यमान? एक दशमलव छह सात तीन गुणा दस की घात माइनस चौबीस किलोग्राम होगा। कितना होगा बच्चों? किलोग्राम यहाँ पर। ठीक है, आगे बात करते हैं बच्चों, यानी जो प्रोटॉन का द्रव्यमान है वो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान का कितना है? 1840, यानी कि लगभग 2000 गुना डबल है। कितना है? 2000 गुना ज्यादा है। किसकी तुलना में? इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान की तुलना में। बच्चों प्रोटॉन को किससे दर्शाते हैं? P plus के द्वारा दर्शाते हैं। किससे दर्शाते हैं बच्चों? प्रोटॉन को P plus के द्वारा दर्शाते हैं। प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना है बच्चों? प्रोटॉन का द्रव्यमान लगभग एक इकाई माना जाता है और आवेश कितना माना जाता है? आवेश बच्चों प्लस वन माना जाता है। तो ये बच्चों प्रोटॉन के बारे में जानकारी है कि प्रोटॉन की जानकारी जो खोज है वो ई गोल्डस्टीन के द्वारा एनोड किरणों अथवा कैनाल किरणों के माध्यम से की गई थी। ठीक है, प्रोटॉन पर आवेश कैसा होता है? धनात्मक आवेश होता है। मान कितना है? तो प्लस वन पॉइंट सिक्स गुणा टेन की पावर माइनस नाइनटीन आपका कूलाम। प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना है? एक दशमलव छह सात तीन गुणा दस की घात माइनस चौबीस किलोग्राम। ठीक है, प्रोटॉन का द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का लगभग 2000 गुना ज्यादा है। प्रोटॉन को P plus से दर्शाते हैं और प्रोटॉन का द्रव्यमान को एक इकाई और आवेश को क्या माना जाता है? प्लस वन माना जाता है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, आगे बात करते हैं परमाणु की संरचना की। तो डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार परमाणु कैसा था बच्चों? अविभाज्य और अविनाशी। अविभाज्य का मतलब है कि जिसका विभाजन नहीं हो सकता, जिसका विभाजन नहीं हो सकता। ठीक है, अविभाज्य का मतलब क्या है? जिसका विभाजन नहीं हो सकता। लेकिन परमाणु के भीतर जब दो मूल कण इलेक्ट्रॉन और किसकी खोज होगी? प्रोटॉन की खोज। तो जो डाल्टन का परमाणु सिद्धांत था, उस परमाणु सिद्धांत की जो ये धारणा थी कि परमाणु अविभाज्य है, वो क्या होगी? वो गलत साबित होगी। क्योंकि डाल्टन ने बताया था कि परमाणु कैसा है? अविभाज्य है, इसके टुकड़े नहीं किए जा सकते। लेकिन जब परमाणु के भीतर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की खोज होगी तो उससे ये पता चल गया कि परमाणु कैसा है? विभाज्य है, जिससे डाल्टन का परमाणु सिद्धांत क्या हो गया? गलत साबित हो गया। अब यह जानना आवश्यक था, यानी जब यह पता चल गया कि परमाणु विभाज्य है, उसमें इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं, तो फिर यह जानने की आवश्यकता पड़ी कि आखिर ये इलेक्ट्रॉन और जो प्रोटॉन है वो परमाणु के भीतर किस प्रकार व्यवस्थित है, कहां पर स्थित होते हैं, ये जानना जरूरी था। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन और परमाणु की व्यवस्था के बारे में, ठीक है, सबसे पहले वैज्ञानिक थे वो थे जे जे थॉमसन। ये वो सबसे पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने परमाणुओं की संरचना से संबंधित अपना पहला मॉडल क्या किया? प्रस्तुत किया। यानी परमाणुओं की संरचना से संबंधित जो सबसे पहला मॉडल दिया गया था वो दिया गया था जे जे थॉमसन के द्वारा। ये वो पहले वैज्ञानिक थे जिसने परमाणु के भीतर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की व्यवस्था के बारे में क्या किया? अपना मॉडल प्रस्तावित किया था। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं, आगे बात कर रहे हैं थॉमसन का परमाणु मॉडल। ठीक है, तो थॉमसन ने परमाणुओं की संरचना से संबंधित एक मॉडल प्रस्तुत किया जो किसकी तरह था? क्रिसमस केक की तरह था। जो किसकी तरह था? क्रिसमस के केक की तरह था। उन्होंने क्या बताया कि जो परमाणु है वो परमाणु क्या है? परमाणु एक धनावेश का गोला है। परमाणु क्या है बच्चों? परमाणु एक धनात्मक गोला है, धनावेश का गोला है, जिसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन क्रिसमस केक में लगे सूखे मेवों की तरह क्या है? जगह जगह पर धसे हुए हैं। थॉमसन ने क्या बताया कि परमाणु एक धनावेश का गोला है जिसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन जिस तरह क्रिसमस के केक में जगह जगह सूखे मेवे लगे होते हैं, उसी तरह ये इलेक्ट्रॉन उस धनात्मक गोले में जगह जगह पर धसे होते हैं, फंसे होते हैं। इसके लिए आप समझने के लिए आप तरबूज का उदाहरण भी ले सकते हैं, जिसके अनुसार परमाणु में जो धन आवेश है वो तरबूज के खाने वाले लाल भाग की तरह क्या है? बिखरा है। यानी जिस तरह एक तरबूज का जो लाल भाग है उसको हम धनावेश का गोला मान सकते हैं, और तरबूज के अंदर जगह जगह जो बीज फंसे होते हैं उनको हम क्या मान सकते हैं? हम इलेक्ट्रॉन मान सकते हैं, जो उस धनावेशित गोले में तरबूज के बीज की तरबूज के बीज की भांति क्या हुए हैं? फंसे हुए हैं। तो थॉमसन का जो परमाणु मॉडल है उसे क्रिसमस केक की तरह कह सकते हैं, तरबूज मॉडल कह सकते हैं, या क्या कह सकते हैं? प्लम पुडिंग मॉडल भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? Plum pudding model, plum pudding प्लम पुडिंग मॉडल ये भी कह सकते हैं। तो बच्चों थॉमसन ने क्या बताया कि परमाणु एक धनावेश का गोला है और उसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो जगह जगह क्या होते हैं, धसे होते हैं। ठीक है, उन्होंने इस बात को समझाने के लिए तरबूज का उदाहरण दिया और क्रिसमस केक का। उन्होंने बताया कि जो तरबूज है, तरबूज का जो लाल वाला भाग है उसे हम धनावेश का गोला मान सकते हैं और जो तरबूज के बीज हैं उसे हम क्या मान सकते हैं, इलेक्ट्रॉन। तो तरबूज का जो लाल भाग है वो धनावेश का गोला है और उसमें तरबूज के बीज की तरह जो इलेक्ट्रॉन है वो उसमें जगह जगह क्या होते हैं, धसे होते हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरह थॉमसन के इस मॉडल को प्लम पुडिंग मॉडल अथवा तरबूज मॉडल भी कहा जाता है। जैसा कि आपके सामने चित्र में दिख रहा है, उन्होंने ये जो परमाणु है उसको क्या माना है, इस परमाणु को उन्होंने बच्चों धनात्मक गोला माना है, यानी धनावेश का एक गोला माना है और बीच में जो इलेक्ट्रॉन है वो जगह जगह पर क्या है, धसे हुए हैं। ठीक है, तो थॉमसन ने क्या प्रस्तावित किया कि परमाणु धनावेशित गोले का बना होता है। थॉमसन ने क्या बात बताई कि परमाणु धनावेश का एक गोला है और उसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या होते हैं, जगह जगह पर धसे होते हैं। दूसरा उन्होंने क्या बात बताई कि ऋणात्मक और धनात्मक आवेश परिमाण में कैसे होते हैं, समान होते हैं। एक परमाणु के अंदर जितना धनात्मक आवेश होता है उतना का उतना क्या होता है, ऋणात्मक आवेश। यानी जितना प्लस का आवेश होता है धनात्मक आवेश, उतना का उतना क्या होता है, ऋणात्मक आवेश होता है। मतलब हम कह सकते हैं कि जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने के उतने क्या होते हैं, प्रोटॉन होते हैं। इसीलिए परमाणु विद्युतीय रूप से क्या होता है, उदासीन, क्योंकि जितना धनात्मक आवेश है उतना ही उतना ऋणात्मक आवेश है, तो दोनों आवेश एक दूसरे को क्या कर देते हैं, संतुलित कर देते हैं। इसी वजह से जो परमाणु है वो विद्युतीय रूप से कैसा होता है, उदासीन होता है। ठीक है, अब बात करें थॉमसन के मॉडल की कमियां क्या थी, तो कमियां यह थी कि थॉमसन के मॉडल से परमाणु के उदासीन होने की व्याख्या तो हो गई। थॉमसन ने जो ये दूसरी बात बताई है कि परमाणु में धनावेश और ऋणावेश की मात्रा समान होती है और इसी वजह से परमाणु क्या होता है, उदासीन होता है, ये बात तो बिल्कुल सही साबित होगी। लेकिन जो थॉमसन ने इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की व्यवस्था के बारे में बताया था वो बात क्या होगी, बिल्कुल गलत साबित होगी। किंतु दूसरे वैज्ञानिकों के द्वारा किए गए प्रयोगों के परिणामों को इस मॉडल के द्वारा समझाया नहीं जा सका। यानी कि जो बाद में दूसरे वैज्ञानिकों ने परमाणु की संरचना से संबंधित जो मॉडल दिए उन मॉडल को थॉमसन का यह मॉडल समझा नहीं पाया। तो थॉमसन की जो ये पहली बात थी कि परमाणु धनावेश का गोला है और उसमें जगह जगह इलेक्ट्रॉन फंसे होते हैं, ये बात क्या होगी बच्चों, गलत साबित होगी। ठीक है, आगे बात करते हैं बच्चों रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल। जब थॉमसन का मॉडल गलत साबित हो गया तो एक दूसरे वैज्ञानिक आए जिनका नाम था अर्नेस्ट रदरफोर्ड। इन्होंने भी परमाणु की संरचना से संबंधित एक अलग मॉडल क्या किया, प्रस्तावित किया।
तो अर्नेस्ट रदरफोर्ड यह जानने के इच्छुक थे कि इलेक्ट्रॉन परमाणु के भीतर कैसे व्यवस्थित होते हैं। यानी जो रदरफोर्ड थे वो भी ये जानने को बहुत ज्यादा उत्सुक थे कि आखिर जो ये इलेक्ट्रॉन है ये परमाणु के भीतर किस तरह व्यवस्थित रहते हैं। तो उन्होंने क्या किया बच्चों, उन्होंने एक प्रयोग किया। इस प्रयोग में उन्होंने तेज गति से चल रहे अल्फा कणों की बौछार किस पर की, सोने की पतली पन्नी पर करवाई। इन्होंने तेज गति से चल रहे अल्फा कणों को सोने की पन्नी से क्या किया, टकराया। इन्होंने सोने की पन्नी यानी अपने प्रयोग के लिए इन्होंने सोने की पतली पन्नी का उपयोग क्यों किया, इसके पीछे वजह क्या थी? तो इन्होंने सोने की पन्नी इसलिए चुनी क्योंकि वे बहुत पतली परत चाहते थे और सोने की यह पन्नी लगभग 1000 परमाणुओं के बराबर क्या थी, मोटी थी। ठीक है, यानी उन्होंने अपने प्रयोग के लिए सोने की पन्नी का उपयोग इसलिए किया क्योंकि वो बहुत ही पतली परत चाहते थे। ठीक है, और आप सब जानते हैं कि जो आघात वर्धनीयता का गुण होता है वो सबसे ज्यादा किसमें पाया जाता है, सोने में। और सोने की जो ये पन्नी थी ये लगभग 1000 परमाणुओं के बराबर क्या थी, मोटी थी, यानी बहुत ही पतली थी। अल्फा कण क्या होते हैं? तो बच्चों जो अल्फा कण है वो द्विआवेशित हीलियम के कण होते हैं। अल्फा कण क्या होते हैं? द्विआवेशित हीलियम के कण होते हैं। और ये कैसे होते हैं? हीलियम कैसा होता है? धनावेशित। ठीक है, इनका द्रव्यमान कितना होता है? द्रव्यमान होता है 4 इकाई। कितना होता है? 4 इकाई। इसीलिए तीव्र गति यानी तेज गति से चल रहे इन अल्फा कणों में क्या होती है? पर्याप्त ऊर्जा होती है। इसी वजह से इन्होंने अल्फा कणों की बौछार सोने की पतली पन्नी पर करवाई। उन्हें यह अनुमान था कि जो अल्फा कण है यानी हीलियम के जो कण हैं वो सोने के परमाणुओं में विद्यमान जो अवपरमाणु कण हैं उन अवपरमाणु कणों के द्वारा क्या होंगे? विक्षेपित होंगे, यानी अपने मार्ग से भटका दिए जाएंगे। चूंकि अल्फा कण प्रोटॉन से बहुत अधिक भारी थे इसलिए उन्होंने इनके अधिक विक्षेपण की आशा नहीं की थी। यानी रदरफोर्ड ने जब ये प्रयोग किया तो उससे पहले उन्होंने ये अनुमान लगाया था कि सोने के परमाणु के अंदर जो विद्यमान अवपरमाणु कण है यानी इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और जो न्यूट्रॉन है, उन कणों के द्वारा जो अल्फा कण है यानी जो हीलियम के परमाणु कण है उनको क्या किया जाएगा? विक्षेपित कर दिया जाएगा। क्योंकि जो अल्फा कण है वो क्या होते हैं? प्रोटॉन से बहुत ज्यादा भारी होते हैं। लेकिन अल्फा कण है वो प्रोटॉन से बहुत ज्यादा भारी होते हैं, इसीलिए उन्हें ये आशा नहीं थी कि इतना ज्यादा विक्षेपण होगा। यानी उन्हें अनुमान तो था कि विक्षेपण हो सकता है। विक्षेपण का मतलब है कि जो हीलियम के कण थे उन कणों को सोने के परमाणु कणों के द्वारा क्या किया जाएगा? उनके मार्ग से भटक दिया जाएगा। उनके मार्ग से क्या कर दिया जाएगा? भटका दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। लेकिन उनकी जो ये संभावना थी वो क्या हुई, गलत साबित हुई। और उन्होंने क्या परिणाम देखे वो देखो। तो प्रयोग से क्या प्राप्त परिणाम निकले कि तेज गति से चल रहे अधिकतर जो अल्फा कण थे वो सोने की पन्नी से क्या हो गए, बिल्कुल सीधे बाहर निकल गए। पहला प्रयोग उन्होंने क्या देखा कि तेज गति से चल रहे ज्यादातर जो अल्फा कण थे वो सोने की पन्नी से सीधे ही बाहर निकल गए, उनके मार्ग में कुछ भी विक्षेपण नहीं हुआ। दूसरा उन्होंने क्या देखा कि कुछ अल्फा कण पन्नी के द्वारा बहुत छोटे कोण से क्या हुए, विक्षेपित हुए। यानी कि अल्फा कणों में से कुछ कण ऐसे थे जिन्हें सोने की पन्नी के द्वारा क्या कर दिया गया, उनके मार्ग से विक्षेपित कर दिया गया, उनके मार्ग को बदल दिया गया। तीसरा उन्होंने क्या देखा परिणाम कि आश्चर्यजनक रूप से प्रत्येक बारह हजार कणों में से एक कण अपने मूल मार्ग पर क्या हो गया, वापस लौट आया। तो रदरफोर्ड ने अपने प्रयोग से तीन परिणाम प्राप्त किए। क्या किए कि जो ज्यादातर कण है, ज्यादातर अल्फा कण सोने की पन्नी से क्या हो गए बच्चों, सीधे निकल गए, सीधे क्या हो गए, निकल गए। कुछ अल्फा कण सोने की पन्नी से टकराने के बाद क्या हो गए, कुछ कोण पर विक्षेपित हो गए, यानी अपने मार्ग से भटक गए। और लगभग बारह हजार कणों में से एक आधा कण ऐसा था जो अपने मूल मार्ग पर वापस लौट आया, यानी जिस मार्ग से गया था उसी मार्ग पर टकराकर वापस लौट आया। ये तीन परिणाम देखने को मिले रदरफोर्ड को। यहां से उन्होंने क्या परिणाम निकाला, क्या निष्कर्ष निकाला, तो उन्होंने पहला निष्कर्ष निकाला कि सोने की पन्नी से ज्यादातर अल्फा कण क्या हो गए, सीधे निकल गए। तो उन्होंने पहला निष्कर्ष निकाला कि परमाणु के भीतर का जो ज्यादातर भाग है वो कैसा है, खाली है, क्योंकि अधिकतर अल्फा कण बिना विक्षेपित हुए सोने की पन्नी से सीधे क्या हो गए, बाहर निकल गए। उन्होंने पहला क्या परिणाम निकाला कि परमाणु के भीतर का जो ज्यादातर भाग है वो कैसा है, खाली है। इसी वजह से अधिकतर ज्यादातर जो अल्फा कण थे वो सोने की पन्नी से बिना विक्षेपित हुए क्या हो गए, दूसरी तरफ सीधे ही बाहर निकल गए। दूसरा उन्होंने क्या परिणाम निकाला कि जो बहुत कम कण है वो अपने मार्ग से क्या होते हैं, विक्षेपित होते हैं। यानी इस प्रयोग के दौरान बहुत कम अल्फा कण ऐसे थे जो अपने मार्ग से क्या हो गए, विक्षेपित हो गए, भटक गए। तो इससे उन्होंने क्या निष्कर्ष निकाला कि परमाणु के अंदर जो धनावेश का भाग है वो क्या है, बहुत ही कम है। दूसरा उन्होंने क्या निष्कर्ष निकाला कि कुछ अल्फा कण अपने मार्ग से विक्षेपित हो जाते हैं, इसका मतलब है कि परमाणु के अंदर जो धनावेश का भाग है वो बहुत ही कम है। तीसरा उन्होंने क्या निष्कर्ष निकाला कि बहुत कम अल्फा कण एक सौ अस्सी डिग्री के कोण पर क्या हुए, विक्षेपित हुए, यानी अपने मूल मार्ग पर वापस लौट आए, जिससे यह पता लगता है कि सोने के परमाणु का जो पूर्ण धनावेशित भाग है और जो द्रव्यमान है, पूर्ण धनावेशित भाग और द्रव्यमान, वो परमाणु के भीतर बहुत ही कम आयतन में क्या है, सीमित है। यानी परमाणु का जो संपूर्ण धनावेशित भाग और जो संपूर्ण द्रव्यमान है वो एक बहुत ही छोटे भाग के अंदर क्या है, सीमित है। और जब उस छोटे से भाग से जब अल्फा कण टकराए तो वो उसे पार नहीं कर सके और अपने मूल मार्ग पर टकरा कर क्या हो गए, वापस लौट आए। तो रदरफोर्ड ने अपने इस प्रयोग के आधार पर ये तीन निष्कर्ष क्या किए, प्रतिपादित किए, निकाले। ठीक है, अब देखो, अब इसके लक्षण क्या थे? रदरफोर्ड ने अपने प्रयोग के आधार पर क्या किया, एक मॉडल प्रस्तुत किया। उस मॉडल में उन्होंने क्या क्या बातें लिखी, यानी अभी जो हमने पढ़ा वो तो क्या था, एक प्रयोग था जो उन्होंने किया था। अब उस प्रयोग के आधार पर उन्होंने क्या किया, एक परमाणु का नाभिकीय मॉडल प्रस्तावित किया और उसके अंदर उन्होंने क्या बातें लिखी। देखो, पहली बात लिखी कि परमाणु का जो केंद्र है वो कैसा होता है, धनावेशित होता है। परमाणु का जो केंद्र है, सेंटर पॉइंट है, वो कैसा होता है, धनावेशित। उसमें कौन सा आवेश शामिल होता है, धनावेश होता है, जिसे उन्होंने क्या किया, धना, जिसे उन्होंने नाभिक कहा। परमाणु का संपूर्ण धनावेश जिस केंद्र पर समाहित होता है उसे उन्होंने क्या कहा, नाभिक कहा। एक परमाणु का लगभग संपूर्ण द्रव्यमान कहां पर होता है, नाभिक के अंदर होता है। और नाभिक की जो त्रिज्या है वो परमाणु की त्रिज्या से लगभग दस गुना क्या होती है, छोटी होती है। नाभिक की जो त्रिज्या है वो बच्चों परमाणु की त्रिज्या से लगभग कितने गुना, दस गुना छोटी होती है। ये उन्होंने अपना पहला पॉइंट लिखा अपने नाभिकीय मॉडल में कि परमाणु का जो केंद्र है वो धन आवेशित होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, नाभिक कहते हैं। तो अगर आपको परीक्षा में प्रश्न पूछा जाए कि नाभिक की खोज किसने की थी, तो बच्चों लिखोगे रदरफोर्ड ने। ठीक है, एक परमाणु का जो लगभग संपूर्ण द्रव्यमान होता है वो उसके नाभिक के अंदर ही समाहित होता है और नाभिक की जो त्रिज्या है वो परमाणु की त्रिज्या से लगभग दस गुना छोटी होती है। दूसरा उन्होंने क्या बिंदु लिखा अपने मॉडल में कि जो इलेक्ट्रॉन है वो नाभिक के चारों ओर कुछ निश्चित कक्षाओं में क्या करते हैं, चक्कर लगाते रहते हैं। दूसरी बात उन्होंने क्या लिखी कि जो इलेक्ट्रॉन है, जो थॉमसन ने क्या बताया था कि जगह जगह पर धसे होते हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होता है कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर कुछ निश्चित कक्षाओं में क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। तीसरी बात उन्होंने क्या कही कि नाभिक का आकार परमाणु के आकार की तुलना में क्या होता है, काफी कम होता है। नाभिक का आकार परमाणु के आकार की तुलना में बहुत ही क्या होता है, कम होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की कमियां क्या थी, जो मॉडल उन्होंने दिया उसमें कमियां क्या थी। तो देखो बच्चों, कोई भी आवेशित कण, आवेशित कण का मतलब है कि जैसे रदरफोर्ड ने किसकी बात की थी, इलेक्ट्रॉन की, तो कोई भी आवेशित कण जब गोलाकार कक्ष में क्या करेगा, त्वरित होगा। यानी जब कोई भी आवेशित कक्ष, आवेशित कण जब इलेक्ट्रॉन, जो इलेक्ट्रॉन है, आवेशित कण का मतलब इलेक्ट्रॉन यहाँ पर बात हो रही है, तो जब वो आवेशित कण इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर गोलाकार कक्षाओं में क्या करेगा, चक्कर लगाएगा, तो उस स्थिति में उसकी गति में क्या होगा बच्चों, परिवर्तन होगा। ठीक है, गति का मतलब है वेग, और वेग में जब परिवर्तन होगा तो क्या उत्पन्न होगा, त्वरण। क्या उत्पन्न होगा बच्चों, त्वरण। यानी वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं हम, त्वरण कहते हैं। क्योंकि सीधी सी बात है बच्चों, यदि कोई भी वस्तु किसी गोलाकार मार्ग पर चक्कर लगा रही है तो धीरे धीरे उसके वेग में क्या होगा, परिवर्तन होगा। या तो कभी कभार वेग ज्यादा हो सकता है या कम हो सकता है, और जब वेग में परिवर्तन होगा तो क्या उत्पन्न होगा, त्वरण।
और त्वरण के कारण, त्वरण के कारण क्या होगा, जो आवेशित कण है उससे ऊर्जा का क्या होगा, विकिरण होगा, उसमें ऊर्जा में धीरे धीरे कमी होगी। सिंपल सी बात है, यदि कोई वस्तु गति कर रही है तो उसका वेग क्या होगा, या तो कम होगा या ज्यादा होगा। तो ऐसी स्थिति में क्या होगी, ऊर्जा के मान में परिवर्तन होगा। और यदि वेग क्या हो रहा है, धीरे धीरे अगर वो वस्तु त्वरित हो रही है तो धीरे धीरे उस आवेशित कणों से उत्पन्न होने वाली जो ऊर्जा है वो क्या होगी, कम होगी। ठीक है, और जब ऊर्जा कम होगी तो धीरे धीरे क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन है जैसे जैसे उसकी ऊर्जा खत्म हो जाएगी तो एक स्थिति ऐसी आ जाएगी कि एक स्थिति ऐसी आएगी कि जो अपना इलेक्ट्रॉन है वो अपनी सारी ऊर्जा को क्या करेगा, खो देगा। और जब वो सारी ऊर्जा को खो देगा तो ऐसी स्थिति में वो क्या हो जाएगा बच्चों, नाभिक से टकरा जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, नाभिक से टकरा जाएगा। और यदि वो नाभिक से टकरा जाता है तो फिर परमाणु क्या होगा, परमाणु आपका नष्ट हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में जो परमाणु है वो क्या होता, अस्थिर होता। लेकिन हम जानते हैं कि परमाणु कैसा होता है बच्चों, परमाणु स्थायी होता है। तो ये रदरफोर्ड की बात क्या होगी, गलत साबित होगी। रदरफोर्ड ने क्या बताया था कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर कुछ निश्चित कक्षाओं में क्या करता है, चक्कर लगाता है। अब बात यह सामने आई कि जब भी कोई आवेशित कण किसी गोलाकार कक्षा के अंदर चक्कर लगाता है तो क्या होता है, उसमें त्वरण उत्पन्न होता है। और त्वरण के दौरान उस आवेशित कणों से क्या होता है, ऊर्जा का विकिरण होता है, ऊर्जा उत्पन्न होकर बाहर निकलती है। तो जब ऊर्जा का विकिरण होगा यानी ऊर्जा धीरे धीरे कम होगी तो एक स्थिति ऐसी आएगी कि इलेक्ट्रॉन की सारी ऊर्जा क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। और जब उसकी सारी ऊर्जा खत्म हो जाएगी तो वो यहाँ पर देखो बीच में नाभिक से आकर क्या हो जाएगा, टकरा जाएगा। और जब वो नाभिक से टकरा रहा है तो फिर परमाणु क्या है, परमाणु क्या हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा। परमाणु क्या हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में परमाणु क्या होगा, जब नष्ट होगा यानी कि वो कैसा है, अस्थिर है, वो स्थायी नहीं है। जबकि हम तो जानते हैं कि परमाणु कैसा होता है, स्थायी होता है, उसका नष्ट होना संभव नहीं है। तो रदरफोर्ड की जो ये परमाणु मॉडल की ये बात थी कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर निश्चित कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं, ये बात यहाँ पर क्या होगी बच्चों, गलत साबित होगी। क्या होगी, यहाँ पर आके वो बात गलत साबित हो गई। ठीक है, तो ये थी रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की कमी। आगे बढ़ते हैं बच्चों, बोर का परमाणविक मॉडल। जब रदरफोर्ड का मॉडल के अंदर कुछ कमियां रह गई तो एक दूसरे वैज्ञानिक आए थे जिनका नाम था नील्स बोर। क्या नाम था बच्चों, नील्स बोर। तो रदरफोर्ड के मॉडल पर उठी आपत्तियों को दूर करने के लिए नील्स बोर ने परमाणु की संरचना के बारे में निम्नलिखित अवधारणाएं प्रस्तुत की। जब रदरफोर्ड के मॉडल की कुछ कमियां रह गई तो एक दूसरे वैज्ञानिक आए नील्स बोर, इन्होंने क्या किया, रदरफोर्ड के मॉडल में जो कमियां रही थी उनको सुलझाने के लिए, दूर करने के लिए अपनी कुछ अवधारणाएं प्रस्तुत की। इन्होंने क्या बताया कि इलेक्ट्रॉन केवल कुछ निश्चित कक्षाओं में ही चक्कर लगा सकते हैं, जिन्हें इलेक्ट्रॉन की क्या कहते हैं, विविक्त कक्षा कहते हैं। यानी रदरफोर्ड ने क्या बताया था कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। तो बोर ने क्या कहा कि इलेक्ट्रॉन सभी कक्षाओं में चक्कर नहीं लगाते, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर कुछ केवल निश्चित कक्षाओं में ही चक्कर लगा सकते हैं। और इन निश्चित कक्षाओं को इन्होंने क्या कहा? इलेक्ट्रॉन की विविक्त कक्षा कहा। क्या कहा? इलेक्ट्रॉन की विविक्त कक्षा। और उन्होंने बताया कि जब इलेक्ट्रॉन इन विविक्त कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं तो उनकी ऊर्जा का विकिरण नहीं होता, यानी उनकी ऊर्जा में कोई हानि या कमी नहीं होती है। ठीक है, तो इन कक्षाओं या कोषों को इन्होंने क्या कहा? ऊर्जा स्थिर कहा। वे कोष या कक्षा जिसके अंदर इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं और उनमें चक्कर लगाने पर इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कोई कमी नहीं होती है, उन कक्षाओं या कोषों को इन्होंने क्या कहा? ऊर्जा स्तर कहा। ठीक है, और बताया कि जब इलेक्ट्रॉन इन विविक्त कक्षाओं में चक्कर लगा रहे होते हैं तो उनकी ऊर्जा में कोई कमी नहीं होती है। तीसरा इन्होंने कहा कि किसी भी परमाणु के इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में बदलाव इन इलेक्ट्रॉनों की कक्षाओं में स्थानांतरण के कारण ही होता है। तीसरा इन्होंने क्या बताया कि जो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में बदलाव है वो कब होगा? जब इलेक्ट्रॉन की कक्षा में बदलाव होगा। यदि कोई इलेक्ट्रॉन या तो बाहर वाली कक्षा से अंदर वाली कक्षा में आएगा या अंदर वाली कक्षा से बाहर वाली कक्षा में जाएगा, यानी जब इलेक्ट्रॉन की कक्षा में बदलाव होगा उसी समय केवल ऊर्जा के स्थानांतरण होगा, अन्यथा जब इलेक्ट्रॉन अपनी निश्चित कक्षाओं में यानी विविक्त कक्षाओं में चक्कर लगा रहा होगा उस समय उसकी ऊर्जा में कोई कमी या वृद्धि नहीं होगी। ये बात किसने कही? नील्स बोर ने। फिर से एक बार सुनो, उन्होंने क्या कहा कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर केवल कुछ निश्चित कक्षाओं में ही चक्कर लगा सकते हैं और इन निश्चित कक्षाओं को जिसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा सकते हैं इन्होंने उसे क्या कहा? इलेक्ट्रॉन की विविक्त कक्षा कहा। इन्होंने बताया कि जब इलेक्ट्रॉन इन विविक्त कक्षाओं में चक्कर लगा रहे होते हैं तो उनकी ऊर्जा में कोई कमी नहीं होती है। ठीक है, इन कक्षाओं या कोषों को इन्होंने क्या कहा? ऊर्जा स्तर। अगला बिंदु उन्होंने क्या बताया कि किसी भी परमाणु के इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में जो बदलाव है वो कब होता है? जब इलेक्ट्रॉन की कक्षा में क्या होता है? बदलाव होता है, स्थानांतरण होता है। या तो कोई इलेक्ट्रॉन बाहर वाली कक्षा से अंदर की तरफ आता है या फिर अंदर वाली कक्षा से बाहर की तरफ जाता है। जैसे यहाँ पर देखो एक चित्र दिया गया है, यहाँ पर सबसे बीच में बच्चों क्या है? नाभिक है। ठीक है, फिर बच्चों जो पहली कक्षा है उसे n बराबर वन या क्या कहा जाता है? के कक्षा। दूसरी कक्षा को n बराबर दो या बच्चों क्या कहा जाता है? एल कक्षा। तीसरी कक्षा n बराबर थ्री या फिर क्या कहा जाता है बच्चों? एम कक्षा। चौथी कक्षा को n बराबर चार या क्या कहा जाता है? एन कक्षा। यानी पहली कक्षा या पहला कोष के है, दूसरा एल, तीसरा एम और चौथा बच्चों एन। दूसरी बात बच्चों यही बताई गई है कि जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में स्थानांतरण कब होता है? या तो इलेक्ट्रॉन अंदर की तरफ जाता है यानी कि बाहर वाली कक्षा से अंदर की तरफ जाता है, तो क्या होगा? ऊर्जा का विकिरण यानी ऊर्जा बाहर निकलेगी। क्या होगी बच्चों? ऊर्जा उत्सर्जित होगी। क्या होगी? ऊर्जा उत्सर्जित होगी।
या फिर कोई इलेक्ट्रॉन यदि निम्न कक्षा से उच्च कक्षा में जाता है तो क्या होगा, ऊर्जा का अवशोषण यानी ऊर्जा अंदर की तरफ ग्रहण होगी। ठीक है बच्चों, जब एक इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में जाएगा तो ऊर्जा का क्या होगा, विकिरण यानी ऊर्जा बाहर निकलेगी। और जब एक इलेक्ट्रॉन निम्न कक्षा से उच्च कक्षा में जाएगा तो क्या होगा, ऊर्जा का अवशोषण, उसे और ज्यादा ऊर्जा की क्या पड़ेगी, जरूरत पड़ेगी। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। न्यूट्रॉन की खोज, तो जेम्स चैडविक ने हल्के तत्व जैसे लिथियम, बोरॉन आदि की चार कणों के साथ क्या करवाई, भिड़ंत करवाई। जेम्स चैडविक ने हल्के कण जैसे लिथियम, बोरॉन आदि की किससे, चार कणों से नहीं है यहाँ पर, किससे, अल्फा कणों से, किससे भिड़ंत करवाई बच्चों, अल्फा कणों के साथ भिड़ंत करवाई, जिनके कारणवश एक नए कण जिसका द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग बराबर था, लेकिन वे कैसे थे, वे बच्चों आवेश रहित थे। कैसे थे बच्चों, आवेश रहित की उत्पत्ति क्या की, सिद्ध की। यानी कि जेम्स चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज करने के लिए क्या किया, हल्के तत्व जैसे लिथियम, बोरॉन आदि की अल्फा कणों के साथ क्या करवाई, टक्कर करवाई, जिसकी वजह से एक नया कण प्राप्त हुआ जिसका द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग बराबर था, लेकिन वो कैसा था, आवेश रहित, उस पर कोई आवेश नहीं था। और इस आवेश रहित कण को उन्होंने क्या नाम दिया बच्चों, न्यूट्रॉन नाम दिया। क्या नाम दिया, न्यूट्रॉन नाम दिया। ठीक है, फिर बच्चों देखो, जो न्यूट्रॉन है वो हाइड्रोजन के प्रोटियम समस्थानिक में नहीं होते हैं। जो न्यूट्रॉन है वो हाइड्रोजन के प्रोटियम समस्थानिक से अलग है। ये आपको हमेशा ध्यान रखना है कि हाइड्रोजन का प्रोटियम समस्थानिक वो न्यूट्रॉन से क्या है, अलग है। ठीक है, मतलब क्या हुआ कि हाइड्रोजन का जो एक समस्थानिक है प्रोटियम, ठीक है, वो उसके अंदर न्यूट्रॉन मौजूद नहीं होता है। ये आपको ध्यान रखना है। हाइड्रोजन के प्रोटियम समस्थानिक में न्यूट्रॉन मौजूद नहीं होता है। कारण क्या है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के द्रव्यमान से अत्यधिक क्या है, कम है। इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के द्रव्यमान से बहुत ज्यादा क्या है, कम है। इसीलिए परमाणु का जो द्रव्यमान है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के द्रव्यमान का क्या होता है, योग होता है। किसी परमाणु का जो द्रव्यमान है, परमाणु द्रव्यमान, किसी परमाणु का जो परमाणु द्रव्यमान है बच्चों वो क्या होता है, वो बच्चों प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन के द्रव्यमान का क्या होता है, योग होता है। ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, आगे देखो बच्चों, यहां पर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की एक सारणी के द्वारा तुलना करके बताई गई है, जहां पर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को तीनों को हमने लिखा है और एक भाग में हमने इसके गुणों की बात कर रहे हैं। देखो पहला गुण है चिन्ह। बच्चों इलेक्ट्रॉन को किससे दर्शाते हैं, बच्चों इलेक्ट्रॉन को ई माइनस से दर्शाते हैं। किससे दर्शाते हैं बच्चों, ई माइनस से। प्रोटॉन को बच्चों किससे दर्शाते हैं, पी प्लस से। प्रोटॉन को बच्चों किससे दर्शाते हैं, पी प्लस से। फिर बात करें न्यूट्रॉन की, बच्चों न्यूट्रॉन को किससे दर्शाते हैं, स्मॉल एन से। किससे दर्शाते हैं बच्चों, स्मॉल एन से। ठीक है, दूसरी है बच्चों स्थिति।
तो बच्चों जो इलेक्ट्रॉन है वो नाभिक के चारों ओर विभिन्न ऊर्जा या कक्षों में, विभिन्न ऊर्जा कक्षों यानी कि ऊर्जा स्तरों या ऊर्जा कक्षों में क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं। वही बच्चों प्रोटॉन की बात करें, ये नाभिक के भीतर क्या होते हैं, स्थित होते हैं। न्यूट्रॉन ये भी नाभिक के भीतर क्या होते हैं, स्थित होते हैं। तो दूसरा अंतर क्या हो गया कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर जो ऊर्जा स्तर होते हैं उनके अंदर चक्कर लगाते हैं, जबकि प्रोटॉन और जो आपका न्यूट्रॉन है ये नाभिक के अंदर मौजूद होते हैं। फिर बात करें आवेश की, तो सापेक्षिक आवेश की मात्रा कितनी मानी जाती है, इलेक्ट्रॉन पर माइनस एक, और वास्तविक जो ऋण आवेश है वो कितना है बच्चों, माइनस एक दशमलव छह जो छह जीरो दो गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम, यानी माइनस एक दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। ये किस पर है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश। लेकिन जनरल कितना माना जाता है, माइनस वन। वही बात करें प्रोटॉन की, प्रोटॉन पर सापेक्षिक आवेश कितना माना जाता है, प्लस वन। लेकिन अगर वास्तविक धनावेश की मात्रा की बात करें तो वो कितना है, एक दशमलव छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम। न्यूट्रॉन की बात करें, न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं होता है, यानी ये कैसा होता है बच्चों, ये उदासीन होता है। ठीक है, अगला है प्रकृति। बच्चों इलेक्ट्रॉन की प्रकृति कैसी है, ऋण आवेशित। कैसी है बच्चों, ऋण आवेशित। प्रोटॉन की प्रकृति कैसी है बच्चों, धन आवेशित। और न्यूट्रॉन की प्रकृति कैसी है, आवेश रहित या बच्चों उदासीन। ठीक है, फिर बात करें इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान की बच्चों, तो इलेक्ट्रॉन का जो सापेक्षिक द्रव्यमान है वो है एक बटे में 1840 AMU, यानी एटॉमिक मास यूनिट, परमाणु द्रव्यमान इकाई। बात करें वास्तविक द्रव्यमान की तो 9.1 गुना दस की घात माइनस अट्ठाईस ग्राम। ठीक है, ये वास्तविक द्रव्यमान है। फिर बात करें प्रोटॉन के वास्तविक द्रव्यमान की तो एक दशमलव छह सात तीन गुणा दस की घात माइनस चौबीस ग्राम। वही न्यूट्रॉन के द्रव्यमान की तो एक दशमलव छह सात पांच गुणा दस की घात माइनस चौबीस ग्राम। ठीक है, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का द्रव्यमान लगभग बराबर है, और जो प्रोटॉन का द्रव्यमान है वो इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान की तुलना में लगभग कितना ज्यादा है, 2000 गुना ज्यादा है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह बच्चों हमने आपके भाग एक के अंदर क्या सीखा है बच्चों, हमने परमाणु की संरचना के बारे में सामान्य जानकारी, जिसमें इलेक्ट्रॉन की खोज, प्रोटॉन की खोज और न्यूट्रॉन की खोज, साथ ही साथ हमने थॉमसन का परमाणु मॉडल, रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल और आपका किसका, नील्स बोर का परमाणु मॉडल, इनकी चर्चा हमने बच्चों बहुत अच्छे से की है। उम्मीद करता हूं आज के टॉपिक आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।